हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे गाजर की बर्फ़ी या टुकड़ी बनाने की recipe और देंगे इसके सारे ही टिप्स वीडियो के एंड में। गाजर की ऑलरेडी हमने आपके साथ कई रेसिपीज़ शेयर की हुई हैं और आगे भी करते रहेंगे और ये आज की recipe सिर्फ़ तीन Ingredients में हम आपको बताएँगे कि आप इसको किस तरह से बहुत ज़्यादा टेस्टी बना सकते हैं। साथ ही कम Ingredients में Tasty recipe के लिए हमारे साथ जुड़िए और टिप्स के साथ अपनी कुकिंग को बेस्ट बनाइए। तो चलिए आज की recipe हम स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए हमें लेना है गाजर। गाजर इसके लिए आप ना तो बहुत छोटे साइज़ की लें और ना ही बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी मीडियम साइज़ की गाजर लेकर इसको छील लीजिए और उसके बाद में वॉश करके हमें ग्रेट करना है। तो यहाँ पर इसको हमने ग्रेट कर लिया है बिल्कुल इस तरह से। और अब एक कोई बड़ी कढ़ाई भगोना आप कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ले रखी है, इसमें हम डालेंगे और क्योंकि हम बर्फ़ी बना रहे हैं तो कोई भी घी वगैरह का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाती है और बेवजह उसमें घी भी जाता है, जो कि हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है। तो अगर कहीं पर अवॉइड कर सकते हैं घी तो कर दीजिए। तो यहाँ पर हमने इसमें इलायची का पाउडर डाल दिया है, इसको ढक दिया है। तो गलने तक हमने इसको पका लिया है। इसमें पानी भी अच्छे से ड्राई हो गया है और ये गल भी चुकी है। तो बस यहाँ तक पकाएंगे कि इसका पानी अच्छे से ड्राई हो जाए और ये सॉफ्ट भी हो जाए। अब हम इसको मैश करेंगे। मैश हमें बिल्कुल इस तरह से करना है, बहुत ही अच्छी तरह से मैश हो जाए और गाजर के पीसेस बहुत ही बारीक बारीक हो जाएं तो उससे बर्फ़ी बहुत अच्छी बन के तैयार होती है। तो बिल्कुल इस तरह से मैश करिएगा। उसके बाद में ऐड करिएगा शुगर। शुगर अब मेल्ट होगी तो फिर वापस से ये थोड़ा सा पतला हो जाएगा। तो शुगर का जो भी पानी है उसे हमें अच्छे से ड्राई कर लेना है। तब तक बीच बीच में चलाते रहें जब तक ये ड्राई ना हो जाए। और अब हमने यहाँ पर यूज़ किया है मिल्क पाउडर। आपने देखा हमने मिल्क का इसमें यूज़ नहीं किया था, इसलिए यहाँ पर हम पाउडर का यूज़ कर रहे हैं। इससे थोड़ा ये थिक भी होगा और इसकी वजह से इसमें खोए वगैरह किसी चीज़ की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो मिल्क पाउडर का ही यूज़ करें।
और अब अच्छे से इसको चलाएँ और यहाँ पर हमें कंटिन्यूअस इसे चलाना है जिससे ये चिपकने ना पाए क्योंकि इसमें घी बिल्कुल नहीं पड़ा है। तो यहाँ पर लगातार चलाइए और जब तक ये इस तरह से एकदम थिक ना होने लगे तब तक चलाते रहिए। इस वाले टेक्सचर तक पहुँचने तक इसे चलाना है। और अब हमने यहाँ पर ले रखी है एक थाली जिससे कि हमने घी से ग्रीस कर दिया है। और अब ये मिक्सचर जो कि एकदम तैयार हो चुका है, हम इसको इसमें पोर कर देंगे। क्योंकि अभी गर्म है तो ये थोड़ा पतला भी लग रहा है। एक लेवल कर लेंगे। अच्छे से लेवल कर लेने के बाद में इसके ऊपर हम क्रश किया हुआ काजू और डालेंगे पिस्ता। क्योंकि ऑरेंज कलर की गाजर होती है तो इसके ऊपर वाइट काजू और ग्रीन पिस्ता बहुत ही देखने में अट्रैक्टिव लगते हैं। जो ना भी खा रहा हो गाजर की बर्फ़ी तो वो ज़रूर खा लेगा इसको देखकर। अब स्पैचुला की हेल्प से थोड़ा सा दबा देंगे, जिससे कि अच्छे से चिपक जाए। इस तरह से दबा लेने के बाद में इसको हम उठा के रखेंगे फ्रिज में दो से तीन घंटों के लिए। ठंडा होने के बाद में ये अच्छे से जम जाता है। तो यहाँ पर ये जम चुका है और अब हम इसके अपने मनपसंद शेप में इसको काटेंगे। आप चाहें तो स्क्वायर या फिर डायमंड शेप में काट सकते हैं। तो यहाँ पर हम डायमंड शेप में इसको काट रहे हैं। अब एक पीस हम आपको निकाल के दिखाते हैं कि गाजर की बर्फ़ी किस तरह की बनी है। और आप देख सकते हैं, देखने से ही आपको पता लग रही होगी। थोड़ी सॉफ्ट तो ये होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्ट में अच्छी होती है। और इसको आप फ्रिज में ही रखें जिससे ये जमी रहे। और आप इसको रख के एक से एक हफ़्ते से दस दिन तक आप इसको आराम से खा सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिए। तो चलिए अब हम इसके टिप्स भी देख लेते हैं। गाजर को आप ग्रेट करने की जगह पीस कर भी बना सकते हैं, उससे आपको गाजर मैश नहीं करना पड़ेगी। जहाँ तक हो सके गाजर को आप बिना दूध डाले ऐसे ही गलाएँ, जिससे कि गाजर का जो पानी छूटेगा उसके अंदर गाजर पक्के अच्छे से तैयार हो जाए और एकदम ड्राई हो जाए। जो लोग डायबिटिक हैं वो शुगर की जगह शुगर फ्री का यूज़ कर सकते हैं। शुगर को पहले से ना डालें, नहीं तो गाजर ऐंठ जाएगी और ठीक से गलेगी नहीं, क्योंकि हमने इसमें मिल्क वगैरह या पानी का यूज़ नहीं किया है। तो ये तो थे आज के tips. Thank you and goodbye.